करेला करेला का नाम सुनते ही सब भाग जाते हैं ना। बड़े को बोलो तो ऐसे कहते हैं नहीं करेला मत बनाना, बच्चों को कहो तो कहेंगे कि नहीं मुझे तो करेला पसंद ही नहीं है। लेकिन मैं गारंटी देती हूँ आज आपको कि मेरे इस तरीके से एक बार आप करेले की ये सब्ज़ी बना लेंगे, बिना रोटी के ही आपके ये करेले खा जाएंगे, चाहे बच्चा हो चाहे आपकी फैमिली में बड़ा इंसान हो। जैसे मैं खा गई। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। करेले की सब्ज़ी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है, बस आपको करेले लेने हैं। छोटी साइज़ के हो तो ये ज़्यादा बेस्ट रहते हैं भरने के लिए, और बड़ी साइज़ के हो तो उसमें ज़्यादा मसाला भरेगा तो वो भी बेस्ट रहते हैं। कोई से भी ले लीजिएगा। नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में अपन ऑयल लेंगे, थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि अपन इन्हें डीप फ्राई करेंगे। तेल को आपको अच्छे से गर्म करना है। आप तेल कोई सा भी ले सकते हो, सोयाबीन का हो तो सोयाबीन का, सरसों का हो तो सरसों का भी ले सकते हो। तेल में धुआं उठने लग गई है, तेल अपना अच्छे से गर्म हो चुका है। एक छोटी सी ट्रिक अपन यहाँ पर फॉलो करेंगे। करेले हैं, जब अपन इन्हें डालेंगे तो डालते ही क्या करेंगे, एक प्लेट से ढक देंगे। इससे क्या होगा कि जो अपन ने करेले डाले हैं उसका तेल उछलकर बाहर नहीं आएगा। और एक बार ऐसे हिला लेंगे इनको। हिला देने के बाद अब प्लेट को अपन ऐसे धीरे धीरे हटा लेंगे। अब देखिए चटक कर बाहर नहीं आ रहा है ना तेल, और इसमें जितने आए उतने अब करेले आप आराम से डालिए, हाथ से भी डाल सकते हो अब तो आप इन्हें। क्या आपको ये मेरी छोटी सी ट्रिक पहले से पता थी? पता थी तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता थी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। करेले फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं और इन्हें ज़्यादा फ्राई भी नहीं करेंगे। जैसे इनका हल्का सा कलर चेंज होगा अब अपन इन्हें निकाल लेंगे। फ्राई करने से इनका जो कसेलापन है वो बिल्कुल भी इनमें नहीं रहता है। अगर अपन बॉईल वगैरह करते तो ये थोड़े बहुत कसेले कसेले रहते हैं। करेले निकाल लेने के बाद इन्हें ठंडा कर लीजिएगा और फिर से गैस ऑन करेंगे। जो मैंने फ्राई किए हैं ना करेले, उसी में से मैं थोड़ा सा एक टेबल स्पून ऑयल ले रही हूँ और ये पहले से गर्म है तो गर्म करने की ज़रूरत नहीं है अपन को, लेकिन आपको कम क्वांटिटी में ही यहाँ पर ऑयल लेना है। जीरा और काली मिर्च को मैंने थोड़ा दरदरा पीस लिया है, तेल गरम है ही अपना, इसमें डालेंगे। इतना गरम होना चाहिए कि ये जो भी चीज़ें डालें वो साथ में चटकती रहे, लेकिन जलनी नहीं चाहिए कोई भी चीज़ है। ड्राई फ्रूट्स में आपके पास बादाम, काजू, किशमिश हो आप वो ऐड कीजिएगा। हल्की सी वो फ्राई होते ही इसमें प्याज ऐड कर देंगे। चार मैंने यहाँ पर प्याज छोटी छोटी साइज़ में कट कर लिए हैं। आप सफ़ेद प्याज भी ले सकते हो, लाल प्याज हो तो लाल प्याज भी ले सकते हो। और इन्हें मिक्स करके गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे।
प्याज अपने पक चुके हैं। अब इसमें तीन टमाटर ऐड करेंगे कटे हुए। टमाटर कौन से लेने हैं, आपको सलाद वाले लेने हैं क्योंकि ये खट्टे नहीं होते। गोल वाले टमाटर क्या होते हैं, खट्टे होते हैं, तो मसाला इसे खट्टा खट्टा सा बन जाएगा। एक चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले को थोड़ा सा स्पाइसी करना तो मैं यहाँ पर दो चम्मच ऐड कर रही हूँ रेड चिल्ली पाउडर की। अगर आपकी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा स्पाइसी है तो कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मुझे थोड़ा ज़्यादा ही ये थोड़ा सूखा सूखा सा लग रहा है तो मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। हाफ कप, बस ज़्यादा आपको ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा ही ऐड करना है कि ये सारा मसाला पक जाए। और इस सारे मसाले को मिक्स करके पका लेंगे। मसाला भी अपना पककर तैयार हो चुका है। अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। बच्चों को बहुत पसंद आने वाली चीज़ इसमें डालेंगे जिसे बच्चे चट कर जाएंगे फटाफट से, नमकीन। लेकिन अपन कोई भी भरवा चीज़ बनाते हैं उसमें मिक्स नमकीन नहीं डालते हैं, जो ये बारीक वाली आती है नमकीन वो ऐड करते हैं। अगर आपके पास नमकीन ना हो, बेसन भुना हुआ हो, वो आप इस टाइम ऐड कर लीजिएगा थोड़ा सा। ये दोनों ना हो लीव भी कर सकते हो। और इस सारे मसाले को ठंडा कर लेंगे। मसाला पका तब तक अपने करेले ठंडे हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, चाकू लेंगे और थोड़ा सा इसे कट मारेंगे और इसके सारे बीज निकाल देंगे। बीज निकालना ज़रूरी है, चाहे आप छोटी साइज़ के करेले लो या बड़ी साइज़ के। करेलों के बीज भी अपन निकाल चुके हैं, मसाला भी अपना ठंडा हो चुका है। अब करेलों में अपन भर लेंगे इस मसाले को। मसाला भाई किससे पसंद नहीं होता, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद होता है तो मैं ज़्यादा भर रही हूँ इस मसाले को। आपको भी पसंद हो तो मेरी तरह ऐसे भर लीजिएगा। लेकिन रुको रुको, अभी वीडियो छोड़ के मत जाएगा, अभी तो और प्रोसेस इसकी बाकी है। सारे करेले भर लेने के बाद उसी बर्तन में वापस से डालेंगे जिसमें अपन ने मसाला तैयार किया है, क्योंकि थोड़ा सा मसाला भी पक चुका है। नीचे से गैस ऑन करके एक मिनट के लिए बस थोड़ा सा इन्हें पकाना है, हिलाना वगैरह कुछ भी नहीं है, बस ढक देना है। एक मिनट हो चुकी है, अब मैं नीचे से गैस बंद कर दूंगी और ये अपने टेस्टी से तैयार हो चुके हैं भरवा करेले। आप चाहो फाइव स्टार होटल की तरह इसकी डेकोरेशन भी कर सकते हो। मैं थोड़ी सी और ऊपर से हल्की हल्की नमकीन लगा रही हूँ, एक दो किशमिश और थोड़ी सी बादाम के कतरने। अब इसके चार चांद और लग गए हैं भरवा करेले में। ये इतने ज़्यादा डिलीशियस दिख रहे हैं कि मेरा मेरे को वेट नहीं हो रहा है।
मैं सिंपल ही इसे टेस्ट करके बता रही हूँ कि कितने ज़्यादा टेस्टी बने हैं। रोटी वगैरह कुछ नहीं, सिंपल मैं डायरेक्ट ही खा रही हूँ। हाँ हाँ, मज़ा आ जाएगा आपको और आपकी पूरी फैमिली को इस तरीके से अगर आप ये भरवा करेले बनाएंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं सरोज शर्मा मिलती हूँ एक ऐसी नई recipe और एक नए टेस्ट के साथ।